सियासत में हर बात सोच समझकर बोलनी पड़ती है। अब एनसीपी में फूट डालकर बीजेपी से हाथ मिलाने वाले Ajit Pawar को ही देख लीजिए, जिन्होंने PM Modi की तारीफ करते करते कुछ ऐसा बोल दिया जिससे बीजेपी फंस सकती है। Ajit Pawar के इस बयान से PM Modi भी उलझन में पड़ सकते हैं, क्योंकि उन्होंने ऐसा कुछ कह दिया है जिससे PM Modi की बात ही गलत साबित हो जाएगी। तो ऐसा क्या कह गए हैं Ajit Pawar जिससे फंस सकते हैं नरेंद्र मोदी? आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में।
अपने चाचा Sharad Pawar से बगावत कर एनसीपी तोड़ने वाले Ajit Pawar इन दिनों बीजेपी के दोस्त बने हुए हैं। महाराष्ट्र की सत्ता में बीजेपी ने उन्हें उप मुख्यमंत्री बनाया है। Ajit Pawar अब PM Modi के सामने अपने नंबर बढ़वाना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने PM Modi की तारीफ में कसीदे पढ़ने शुरू कर दिए हैं। एक अगस्त को पुणे में लोकमान्य तिलक पुरस्कार समारोह में पहुँचे Ajit Pawar ने PM Modi की तारीफ करते हुए उन्हें मिस्टर क्लीन कहा। मणिपुर मामले में भी उन्होंने मोदी जी का बचाव किया और कहा कि प्रधानमंत्री ने मुद्दे पर संज्ञान लिया है, लेकिन इसके साथ ही Ajit Pawar ने PM Modi की तुलना दो पूर्व प्रधानमंत्रियों से कर दी। PM Modi को सम्मानित नेता और मिस्टर क्लीन बताते हुए Ajit Pawar ने कहा कि इंदिरा गांधी को इसी तरह का सम्मान मिलता था जब वो दूसरे देशों के दौरे पर जाती थी। राजीव गांधी की छवि मिस्टर क्लीन की रही, हम वैसा ही कुछ PM Modi में भी देख रहे हैं। Ajit Pawar ने अपनी ओर से तो मोदी जी की तारीफ करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन राजीव गांधी और इंदिरा गांधी से उनकी तुलना करके मोदी जी को ही फंसा दिया है, क्योंकि मोदी जी तो अपने भाषणों में हमेशा ही गांधी परिवार को भ्रष्टाचार के नाम पर घेरते हैं। उनकी राजनीति में कांग्रेस और गांधी परिवार का विरोध हमेशा सबसे ऊपर रहता है, लेकिन अब Ajit Pawar ने खुद राजीव गांधी को मिस्टर क्लीन कहा है। ऐसे में मोदी जी के लिए बड़ी उलझन है कि वो Ajit Pawar की तारीफ को स्वीकार करें या फिर इससे इनकार कर दें। अगर मोदी जी Ajit Pawar की बातों से सहमति दिखाते हैं तो फिर उन पर अपनी बातों से यू टर्न लेने का आरोप लग सकता है। अब देखना दिलचस्प होगा कि पवार की इस तारीफ से मोदी जी खुद को कैसे दूर करते हैं। db live ki report.